हां तो आज हमनों देखते हैं टॉपिक यह डगराम टू रिलेशनल मैपिंग यह यूनिट वन का टॉपिक है जो हमने छोड़ रखा था उस्ते छोड़ रखा था क्योंकि आपनों को पहले यूनिट टू पढ़ना पड़ेगा उसके बादी यह टॉपिक समझ में आएगा दर ओस्ते डिवलोप्मेंट लाइब सैकल एड से यह जो फाल फेलिटलप में में पूछ क्या है विला के बाद होता है अले सेंट मनेंडिजाइन थर्ड पनेल इस को ठोट हमें इस मेंटेग और मिंटेनिंस और लास्ट मनेड़ पाली परते सेंट जो अने इनांट मेंटेन डा तो जब भी जो भी requirement है नाप्रता है इनलिस करना पड़ता है कि उस पर्टिकुलार प्रोजेक्ट में हमारे पास क्या-क्या हमें है तो ऊसपी नारियों दिए रहते के समय कि एंलीस करने के बाद बिजूसपर रही है इंपष्टे nhân यहां है और depression दिधाइब और बेजाइन पर दिनिन हमनों करते हैं फॉता हाई लेफ दिजाइन और एक फॉता है ई लो데 टि अ तो नियुक्त कर रहे हैं तो डिवेस्ट में जो हाई लेवल डिजाइन होता है वो होता है यह और जो लोग लेवल डिजाइन होता है वो रहता है मारा इसकी मारा जिसमें हम क्या करते हैं सेट आफ टेवल बनाते हैं अब यह पर्टिकलर डिजाइन होने के बाद को कोड करता है और फिर वह क्या होता है डिलीवर होता है तब तक होता है मेंटें यह तो हो गया है रहरा है मतलब हमारे मारा गराम है तो उसको हम क्या करेंगे हम तो यह हो जाता है हमारा high level to low level design transformation के कुछ step अगर मैं high level to low level design अगर करता हूँ तो मेरा जो project में जो data के base जो बनेगा, जो tables बनेगी, वो क्या रहेंगी, सब good design के अंदर आएंगे और अगर मैं पहले ही लो लिवल डिजाइन बना देता हूं एक अमस्ता में कुछ उसमें कुछ उसमें कुछ पर ना पड़ता है रिमूब करने के लिए हमें यूज करना पड़ता है normalization. चिक है? तो जो폰 कि फड़ेगे unit 3 में. तो unit 3 जो topic है हमारा वो था normalization जो हमारे नायe flavor में हो गया है unit 4. तो यह mamy new topic जो है start करना है अगली Class से लेकिन यह normalization की तब पड़ेगी जब मैं पहले low level design बनाऊँ और उसके बात से में क्या करूं उस low level design को क्या करूं मैं उसमें से anomalies को रिमूब करूं लेकिन अगर मैंने high level design बना लिया है और उसको मैंने successfully map कर लिया है low level design में we don't need to to normalize our table clear ! तो normalization की जिरत तभी पर्प्रिये है जब हम पहले से tables बना लें टाइबल से कुछ पुछ anomalies रहेंगे और उसके बाद हम क्या करते हैं उस anomalies को इन पर्टिकुलर एल्गोरिफम के recording high level design to low level design क्रेट कर गो मेरा जो टेवल्स बनेगी वह होग टेवल्स मेरी क्या अगी अग्स तक च्छित रहेंग से अग ay तक नॉम्मलाइश्ट रहेंगी इसका मतब्य है कि मुझे अब और पारदर नॉम्मलाइशट नहीं करना और क्यों कि इंड़स्ट्री करते हैं उसके आगे नहीं करते हैं उसके आगे जो है एक बनाया गया है कि ऐसे में रूम कर दूर कर सकते हैं लेकिन जनरली सब्सक्राइब करते हैं तो क्यों नहीं करते हैं वह हम नॉमलाइशन में पढ़ेंगे अभी जो हम पढ़ रहे हैं यहां तक किसी को डाउट है एनी डाउट कोई डाउट नहीं है आगे बढ़े लोग बलड़ी आ रहे हैं यहां पर दो शर्ड़ बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है लप्तॉप में नहीं दिख रहा है बलकुल भी बहुत जाद़ ब्लैड़ी है पहले अच्छा दिखता है फिर पूपलर हो जा रहे है ऐसा हो रहे है आपको बीजिए फोटो फिस्ट के हम डालते रहेंगे अब यह जो हम स्टेफ पढ़ने है या डाग्राम टुलेशनल मैपिंग बता हम आपर पास क्या होगा कि यह डाग्राम दिया रहे हैं अम्में क्या बनाना है उसका स्टीमा डाग्राम बनाना है अमरे पास सेट आप टेबल बना नहीं के इसके कुछ नाइन स्टेफ ने स्टेफ है मैं सिंगलर एंटीटि सेट के वाइपिंग क powinien सिंपल यूड अरट्रिबूट नेट ऐस्ट इस मैपिंग ऑ बीगंगडeln थे करेंगे तेरा मैपिंग और बाइनेरी वन तूंद डेलेशन चिपंग बाइनरी वन तूमेन लेशन्शिप पीदी में यह पर सीन टैप की रिलेशनशिप होती हैं यह तीन तीन जिदेखेंगे वन टु वन टु मैनी मैनिक तो मैनी का बाद हम देखेंगे मैपिंग और एनरी रिलेशन्शिप रोगी उनको हम कैसे मैप करेंगे तो यह स्टेफ आप लोग लिख लिए हैं तो अगर मैं इनको मिटा दूँ वन बाइवान एक स्टेफ देखेंगे या फिर यह बोर्ड अगर आपनों को दिख रहा हो तो मैं इन बोर्ड में लिख दूँ यह स्टेफ यहां पे लिखे रहें दो मैं इन बोर्ड में पढ़ा दूँ व्यातरा आपको बढ़ा बढ़ा करके मैं इसमें पढ़ा दूँ तो यह स्टेफ लिख लिए हैं फोटो आ ग कि इन देखते हैं मैपिंग ऑफ रेगुलार नटीटी सेट लेगुँरर मींस स्ट्रॉव एंटीटी सेट ठीक है और एकजांपल मेरे पास अगर एक एंटीटी सेट भी आज्टूडेंट ठीक है और उसमें कुछ क्या होगे एक्टृइब्यूट होंगे आपका से और एकजा वी यूज, सेमेश्टर, ब्रांच, फोन नमबर, तो जितने भी ER अगर हमें, जितने ही अरपास strong entity sites हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, उनकी एक table create करेंगे, ठीक है, अब table कैसे create करेंगे, तो table हम create करेंगे, student, ठीक है, और उसके बाद उसमें हम क्या करेंगे, अब attributes हम define तो जितने भी simple and single value attributes हैं, उनको हम क्या करेंगे, directly insert कर देंगे, तो single and simple value attributes क्या है, मार पास roll number है, Sam है और branch है, तो इसको हम क्या करेंगे, directly हम दिख देंगे, जितने भी composite attributes हैं, उनको हम क्या करेंगे, simple components को लिखेंगे, सिंपल कंपोनेंट के लिखेंगे मतलब मैं लिखेंगा फर्स्ट नेम मिडिल नेम एंड लाश्ट नेम इसको बोलेंगे नेश्टेड रिलेशन जन्रली हम लोग अवाइट करते हैं कैंगे उसके सिंपल कंपोनेंट को लिखेंगे लिखेंगे हैं उनके हम क्या करेंगे चिगए सिंपल नेम या Kingdom और नेम मिडिल नेम लाश्ट नीम लाश्ट नेम इसलिए अ क्यरत सिंपल लिखेंगे सकते उन और या पे यह के én कि लिखेंगे जितने भी गंपोजी यह तो मुट्इविघृट्रिविघए ओ लिखेंगे जितने भी इसाफ पूंड़ पश्थ स्टूडेटell पौन हे Dortman रोल नमबर और फोन नमबर को अब यह आशा क्यों कर रहा है इसका कोई इंस्टेंस करेट करें सब्सक्राइब करो कि मैंने इस्टूदेंट का मेने का किया लोगो लेओं डिजाइंग मनाया अब मैं रॉल नमबर वन रखाऊंगा हूं रोल नमबर वन सपोस्थ राम मिडिल है नहीं है सब्सक्राइब आपकर किया रखेंगे लोगों कि इस वालीयु तो समिश्टे वैल्यू थो समिश्टर वैल्यू हम लिख रहे हैं थ्री वरांक हम लिख रहे हैं थी यैजिए अब सपोस्थ करो कि राम के पास दो मोबाईल नमबर तो मैं यहां पर अगर मैं रोल यह मैं आपि नम्बर करों कि 764 और 7869 अगर रोलनम्बड करना चाहूं तो मैं यहां नहीं कर सकता है ठिक है क्यों ? क्योंकि टेबल में मैं एक पर्डिक्लर रोग के एक पर्डिक्लर कॉल्म में एक इस divice स्क्ता हम दो वैलियू मैं a2े नहीं कर सकता मुझे धों करनी तो मैं क्या कर रहा हूं मैं यहां पर लिख रहा हूं फैला फॉर न did प्रम यहां पर लिख रहा हूं कोसे मां Kommentare क्या होगी इन वे यह नहीं कर सकता यह जो रहाए गाई यह रहाएगा है इस प्राइमिरी की को रिफर कर रहा है मतलब यह मेरा क्या है एक मेरा वारें प्राइमिरी की चाहिए तो मैं क्या करेगा जाए पर नमबर, नंबर का सब्सक्राइब, ईह पर बनाऊंगी यहाँ पर क्या होगी, यहां पर भी एक क्रों रहेगी, अब कई वर मुझे पता करना है की रॉल लंबर होने से क्या होगा है में पर चुके है तो इन शॉट इस परका लिए या डिवार्वक्ण के लिए यह त्वाइग इस्ट्र में होडिए छोट करेंगे रोलनमबर करेंगे स्थार्यूट करेंगे फर्स्ट नेम मेडल नेम लाज नेम मैठ्वन कि बरांग और मैठ्वन संश्टर और रोलनमबर इस दी प्रामिटी आप दिस और दुसरा टेबल हम मना आएंगे student phone और इसके हम क्या रखेंगे roll number phone number combination of roll number and phone number will become the key okay and this roll number is an foreign key which refers to the primary key of student relations clear so these two tables are required for this year diagram clear so मैंने कॉंकों से स्टेप प्रादिये मैंने regular entity set प्रादिया मैंने simple and simple and single value attribute का प्रादिया मैंने composite attribute प्रादिया मैंने multi value attribute प्रादिया multi value attribute के ले में का करना पड़ेगा अलग से table create करनी पड़े clear है यां तक any doubt दिखना हा सबको any doubt no sir no sir आगे बढ़ते हैं so next topic हमारा है mapping of weak entity set के लिए हमने एक ही डियाग्राम पड़ा था वोई डियाग्राम मना लेते हैं loan with loan id which is the prime attribute next one is loan amount तो हम directly amount लिख देते हैं आपर थिर हमने याप पड़ा था loan dash payment और फिर हमने आप लिखा था weak entity set which is payment clear है it is always one to many from loan to payment और payment के लिए हमने एक descriptor हमने लिखा था payment number which is the discriminator और partial की और दूसरा हमने आप लिखा था pay amount clear है अब इसके हमने यह पड़ा था कि loan payment का जो है इसके कुछ रूस पड़े थे कि loan payment is an identifying relationship इसका कोई भी descriptive attribute नहीं होता है यह loan payment जिया जो identifying relationship होती हमेशा one to many होती है from identifying entity set to weak entity set clear है तो यह हमने कुछ रूस पड़े थे और यह भी पड़ा था कि identifying entity set का मेशा partial participation रहता है और weak entity set का मेशा total participation रहता है ठीए रहे अब इसको जब भी हम map करेंगे तो पहली टेबल हम क्या बनाएंगे regular entity regular entity हमारी क्या है loan तो में लिखा loan with loan ID and loan amount with loan ID as in primary key ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है और दूसरा हम क्या बनाएंगे table दूसरा हम बनाएंगे statement which is the weak entity set a weak entity set के लिए मने पड़ा था कि the primary key of weak entity set is the combination of its identifying it is the combination of its primary key of its identifying entity set plus partial key ठीक है तो primary key of identifying entity set is loan ID और partial key is payment number यह दोनों मिलके क्या हो गया primary key हो गया किसकी weak entity set की और उसके बाद हम लिख रहे है pay amount ठीक है तो यह जो loan ID रहाएगा यह क्या रहाएगा foreign की रहेगा जो इस particular loan ID को refer करेगा clear है मत्था मेरे पास total दो टेबल होनी चाहिए अब ठीक है family table loan दूसरे table मेरी payment ठीक है इसके लिए मैं पास primary key defined है इसके लिए मैं पास primary key defined थी तो मैंने क्या कि primary key बनाई और यह जो होगा और यह जो है यह मेरा foreign की हो गया इसनों क्लियर है अब एक चीज का हमेशा ध्यान रखेंगे यह जागराम में हम कभी भी foreign की को शो नहीं करते हैं क्लियर है foreign की हमेशा कहां आती है foreign के combination आता है हमारा जब हम low level design मनाते हैं जो हम table create करते हैं तभी हमारा क्या होता है foreign की comment हमारा concept आता है otherwise यह आडागराम में हम कभी foreign की को शो नहीं करते हैं हम सिर्फ prime attribute को शो करते हैं कि यह हमारा prime attribute है जिससे हम क्या करेंगे उस particular entity इसको हम क्या करेंगे identify करेंगे clear है so this is mapping of weak entity set कैसी को doubt है इसमें any doubt देख रहा है सबको नई सर मेरे साइट ने दिख रहा है अच्छा हलका हलका दिख रहा है बलार हो जारे बार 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 बलार हो जा रहा है कि फोटो आया है फोटो में देखने है अब देखते हैं मैपिंग ऑफ बाइनरी वन तो वन रिलेशंशिप बाइनरी वन तो वन तो वन रिलेशंशिप ठीक है अब इसके लिए हम क्या करते हैं यह डागराम बनाते हैं लेट सपोस्टूदेंग और एक हम मनाते हैं टीचर पीचर पीचेश स्टूदेंट अब दोनों साइट बेरा क्या है वन तो वन मतब एक स्टूदेंट एक टीचर सब पढ़ेगा एक टीचर एक ही स्टूदेंट को पढ़ाएगा ठीक है सब्सक्राइब करते हैं और पास सीन एप्रोच है पाहली अप्रोच जो है वो है फैस्ट वन इस भी पॉरेंट की अप्रोच सब्सक्राइब एक रिलेशन्शेफ रिलेशन अप्रोच अब कब कौन सा यूज़ करेंगे वो भी हम देखेंगे ठीक है तो वन टूवन में हमने को यूज़ करना है फॉरेंट की अप्रोच अब हम अभी जो बनाया है यह आड़ाग्राम इसमें हम एक्जूम करते हैं कि टीचर का जो है कि है तोटल पार्टिसिपेशन कि स्टूडेन का क्या है टोटल पार्टिसिपेशन है उसका रहे हैं इसका रिलेशनशिप का वो ए ग्रेड कि teacher अगर किसी student को पढ़ा रहा है तो उसको उस particular teacher ने उस student को क्या grade दिया है वह हम maintain कर रहे है किसमें descriptive अब सबसे पहले तो हम मनाएंगे student table हम लिख रहे हैं आप पर student इसमें वापस रहेगा roll number और student name ठीक है roll number हम suppose one two three four five six six students में मानके चल रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं six student के हमने आपे दिखें सब्सक्राम शाम मोहन गोपाल रिंकी एन पिंकी एन पिंकी यह मारतास के हैं six students हो गए teacher का हम बनाते हैं तो हम क्या बनाएंगे आपर हम बनाएंगे teacher with teacher id teacher name so teacher id सबकोश हम लगा है t1, t2, t3, xyz, xyc, abc तीन हमें आपस क्या teacher है अब हमें क्या करना है कि हमें maintain करना है कि one teacher, teacher only one student ठीक है एन वन student is taught by only one teacher ठीक है लेकिन student का जो है वो क्या partial participation है teacher का क्या है total participation है तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि हार पाव student ज्यादा है teacher कम है बोल सकता हूं क्या अवाज आ रही सबको क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि मैं पाव teacher कम है student ज्यादा है क्योंकि कुछ student पर रहे हैं कुछ student नहीं पर रहे हैं लेकिन जो teacher है वो सारे teacher पढ़ा रहे हैं कुछ students को पढ़ा रहे हैं कुछ students किसी भी teacher से नहीं पर रहे हैं तो जो टीचर हो किसी प्ठाइए सब्सक्राइब अब हुआ अगर मैं इस टीचर आईडी को ऐसे चुरेंड की में डालूं अगर मैं यहां पे मेंटेंड करूं अब अब स्टूडेंट वन जो हां सब्सक्राइब है यह कि यह पर रहा है यहां पर चुछ नहीं नहीं है क्यों कि जो टीचर है उकिसे किसी स्टुधन को पढ़ा ही रहा है जिकली काई खोनल एकर उट यह आपने पीड़ कररेंगे तो हमने सिकत कहते हैं हमें हमें तोटल पाइब की है है टोटल वाले मशन क कोा करेंगे वर हमके हमारा डिजाइन और इंसर्ट करेंगे यहां पर सिर्प्ति देख्र खào कि दूकते हैं किसमें इसमें डिलेशनश्थ पनिल उसको भी क्या कर रहेंगे उसको भी हम यहां ग्रेड और सपोध ए ग्रेड ए और और भी ग्रेड है फिम खेट विए अब क्या कर रहे हैं यहां पर मेंटेंक़्ас ऐसर रहें 16 तो माण पास्no 2021 दूझेंट with role number as in primary key and then student name दूसरा बनेगा मेरे पास teacher with teacher ID, primary key teacher name, role number and grade और यह जो particular role number है यह foreign की रहेगा यह इसको refer करेगा clear है? प्लस अब इसमें एक चीज और ज्यान देने की बात है कि teacher का क्या है total participation teacher का total participation है तो इस role number को जब यहाँ insert कर रहा हूँ तो मतलब teacher किसने किसी role number को पढ़ा रहा है इसका मतलब है कि यह जो foreign key है इसमें एक constraint और add होगा वो add क्या होगा? not null constraint अब मेरा यह foreign की क्या होगा? null value contain नहीं कर सकता तो नहीं कर सकता तो मुझे क्या करना पड़ेगा? not null उसको लिखना पड़ेगा otherwise यह क्या करेगा? null value contain कर सकता अब अब null value contain कर रहा है तो नहीं कर सकता है कि वो total participation नहीं होगा और वो क्या होगा? मेरा partial participation नहीं होगा? clear है? तो यह हो गया मेरा पहला foreign की approach इसमें हम क्या कर रहा है? foreign की insert कर रहा है किसमें? हम teacher में foreign की insert कर रहा है कुन सी? rule number को as a foreign की insert किया मैंने teacher में ठीक है? और foreign की insert करने के बाद मैंने क्या किया है? कि उसको एक notional constraint भी मैंने अलॉट कर दिया है क्यों क्यों कि यहाँ पर मेरा क्या है टोटल पार्टिपिशन है अगर यह टोटल पार्टिपिशन के लिएगा पार्टिपिशन होता तो मैं नहीं कर सकता था हूँ क्लियर है तो यह हमारा हो गया मेरा फॉरेंग की अप्रोच तो फॉरेंग की अप्रोच कभी उग करेंगे जब एक साइड मेरा पार्टिपिशन हो और एक साइड मेरा क्या हो टोटल पार्टिपिशन हो तब मैं क्या करूंगा पार्टिपिशन वाले प्रामरी की को एज इन फ चले मिठाऊं इसको मैं हाँ अब हम देखते हैं सेकेंड एप्रोच रिलेशन्शिप रिलेशन एप्रोच अब मेरे पास क्या है वन टू वन मैपिंग है इसमें इच्चर और श्ट्रेंट में और दोनों साइड मेरा क्या पार्शल पार्टिस्टेशन है मतलब स्टूडेंट जो है कुछ स्टूडेंट कैसे टीचर से पढ़ रहे है कुछ स्टूडेंट कैसे भी टीचर से नहीं पढ़ रहे है सिमिलरली टीचर कुछ स्टूडेंट को पढ़ा रहे है और कुछ टीचर किसी भी student को नहीं पढ़ा रहे, ठीक है, मतलब अब मैं ऐसे नहीं बोल सकता है, कि student जादा है या faculty जादा है, मतलब teacher जादा है, मैं कुछ नहीं बोल सकता ये total मारा depend करेगा instance के ऊपर, ठीक है अब suppose को मैंब पास 6 students हैं, और मैंब पास 3 teachers है इस पहले तो मैंने दू टेबल बना ली रहा मने बनाया क्या student student with student name पर रोल नम्बर एंड student name और नम्बर इस दी प्राइमरी की teacher विट इज दी टीटर नेम टीचर आइडी इस दी प्राइमरी की खेयर है अब मुझे क्या करना है relationship को map करना है ठीक है अब relationship के लिए मैं क्या करूँ अगर मैं teacher ID को as in foreign के लिए क्या पाँ यहाँ पर ठीक है तो roll number 1 पड़ रहा है T1 से यह पड़ रहा है T2 से बाकी लोग नहीं पड़ रहा है तो मैं तो क्या करना पड़ रहा है मुझे यह सारे में का करना पड़ेगा null value इंस्टोर करनी पड़ेगी clear है अब यह null value से मुझे बचना है तो मैं का कर रहा हूँ मैं second approach use करता हूँ मैं यहाँ पर रूप करता हूँ क्या रूप करूंगा मैं roll number as in foreign key तो अगर मैं यहाँ पर रूप कर रहा हूँ मैं क्या करता हूँ स्पीछे स्नाम की एक टेबल बना दूंग और उस पीछे संग मैं क्या करूं तीन एट्रिबुट रखूं पहला मैं रखूं पीचर आइडी दूसरा मैं रखूं रोल नम्बर और और यो निया रहा है तो इस पीचर आइडी जो है वो सबस्ट कीवन रोल नम्बर वन को पढ़ा रहा है उसमें इसमें रिखूं पढ़ा रहा है तो नम्बर तुन को और तुन को नहीं पढ़ा रहा थे यहां पे टेबल नीया कोई रो नी आएगी तो लूंबर रहा है थरी फोर सपाइड रहा है और रहा है तो इनकी विडिख दो यह हमें इनकी आघे तो यहां पर क्या होगे मैं यहां अग्याण seekers करने है या तो मैं फिल्टर आइड को प्राइमेल भी बनाओ या तो मैं फिल्टर आइड को मैं क्या करूं प्राइमेल को पढ़ाएगा अब अब आप्शन है कि रोल नंबर एक इस पर रहा है तो यह भी मेरा रिपीट नहीं करेगा तो यह लेटने क्या रहा है कि यह दोनों और प्रिपीट नहीं करें रेखा ऑ और जिपते हैं जो उसको भी दी क्या होगा कि एड है क्या होगा है क्या होगा है एक टेवल क्रेंट होकी जब नों साइट पर क्या रहा है अजल पार्टिप्टिशन है वन तो है तने तो मैं यूज कर सकता हूं रिलेशेंशिप रिलेशेंशिप रिलेशन एपोर बेटर डिजाइनिंग ओट माइट एपोर यह अप्रोच पीस अप्रोच देखें अब फट बनी ती मर्ज रिलेशन अब मर्ज रिलेशन अब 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 आपकोश हम कर रियूस करेंगे जब दों साइट मेरे चारा है जो अब तब यह भी और यह भी अब तोटल पाटिक्वेशन है और रिलेशन शिप जो है वह है वाँ टू इसका मतब जीतने कि तैंस अंग बसन बाट्व कर में जीआ चुमारी और जुटाहिशन है जितने स्वस्द्गेंगे अ किसी कि तो कर देख नूप प्रस्ग करों नियुक्त हो जतुभ कि स्ट्रोंह रहें और सब्सक्राइब कर दाएब हुए ऐगा हुए हुए और सब्सक्राइब है और भी टोर्ट अवकर दो को थिए जिए घए हुए हुए मैं अजिन नस्युए था वां या जाएगा यह कुछ प्रहुए हुए पर बैटर नहीं कि मैं एक इही टेवर बना हूँ और उसी ही मैं सारी सारी इंपरमेंटर में चाहिए A D1, D2, D3, A D1 का नाम जो हूँ, X, Y, Z, X, Y, C, A, B, C ज़के अब , अगए में आपस्पास्टर थे नहीं है यहां तुमां बोल्म मत्री प्रेष बनाओं यहां तुमां इच्छर इड को करनेगी तुमां सु से बनाओं यहांज सुक्डिके मेरा टेवल का राएगा इटावल करें इटेवल करेंगे टेवल के शाटेश्यों साूरे यार आगाम को मंद्स करके मैं एक ही बनाओंगा और उसमें भी डिस्टिप्टिव एक्रिप्ट है वो भी मैं यहां पर मिल्टेंगा अब इसर एवन में ने रोल नंबर वन को एग्रेंट दिया रोल नंबर प्रीकोस ने कामिया यह तो मैं दो यहां के टाकर मों मिल्टेंग कि यहां पर आंट क्या हो ना एक ही इस वाद करने के वाद या मेंटेंग तो यह होगा हमारा मर्श रिलेक्शन एक्टों यहां कि को डाउट वन ग्रेपिंग में अब यह क्या होता है कि कुछता है या यह रावार दिया रहता है वह गुष्टा है मिनियूम किसे नंबर अगले पास पॉटल पार्टिशन है और अगर एक साइट पार्टिशल दिया है या दोनों साइट पार्टिशल दिया है तो में पास क्या है दो जैडल केस में पस्किया तो तेबल है या पको यह अंगर कर सकता हों हुआ नाट को कि मिसटीमय तो टेबल दाकेती और आप सब्सक्राइब को टोटल पार्टिस्पिकेशन दिए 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 अब आगे दर्टे नहीं कि मैं पाइंवरी वन्टू कि मैंने लिए लिए पंखे अब भाइनरी वन्टू पहनी है। के बंजुम्एधि मेल आज़ मा नुण सोंन की डिरेख्ट इसरो फल्ट चूर थे विरति ने करें पंञ में पर रहे को रहिएड ंदियू किए अब बाइं तो में फेले तो जेखिए मुझे क्या करना पदेगा देला रिटेबल गिए कि पूरेंट की युण आप में डेंटोरूऊंगा डोल नंबर्ग सुंदेन नेटा स्वे रोल लंबर वान टोल टोल टी करते है राम याम मोमन ये और बुसिहरल ह मनाच ये ट्राइब क्रूट युझ एपोति Tomato another क्या है और जूद पहरो किंग क्या कि आपकू को अगर को पड़ा रहा है तो इसको यह वे में डूर है टीवन चूट को इससे आपक्राइल स्पीटियूण पार्टिक्विलर टूर नहीं का हुए और थे प्रैमरी टीन के रहा है तो ने यहाँ प्रॉप्रवर यहां मैं foreign की insert नहीं करता हूँ, अब मैं foreign की student में different रहता हूँ, मैं आपर लिखता हूँ, इतर रहता हूँ, roll number 1, T1 से पढ़ रहा है, roll number 2 भी T1 से पढ़ रहा है, roll number 3 जो वो T2 पढ़ रहा हूँ, ठीक है, यहां पर मैं maintain कर सकता हूँ, as in foreign, तो यह teacher id मैं रहा हूँ, foreign की रहा है, जो इसको refer, यहां मैं काता हूँ, grade भी मैं maintain पर, मतलब अगर मैं पस one to many relationship है, तो मैं काता हूँ, इस relation को काता हूँ, इस particular entity, इसमें एक केस और है यह हो गया मेरा दोनों साइड आगे मेरा पार्टिसिपेशन है इसका मतलब है कि चुडेंट हो सकता है किसी पीचर से ना पढ़ेगा ना तोड़ करने हो जो इसके से मैं नल हवाइट नहीं कर दो लेकिन अगर अब मैं यहां पर क्याता हूं कर रहा हूं कि यह कॉंसे पीचर सब पढ़ा है और इस पॉरेंट कीम में क्याता हूंगा अगें मैं चाहिए हूंगा नॉट्नल गांस्टेंट इसाइंग कर दो क्यों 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 कि यह पर्टिप्ला इस्टुडेंट का मेरा क्या है तोटल पा तो यहां मुझे लिखना पड़ है कि यह जो फॉरिंट किये वो नल वैल्यूस कंटेंड नहीं कर सकते हैं तो यह होगा मेरा 1-2 मैंड अब इसमें गेट कुस्चन में आया था हमें उसको किसे क्या है तो उसमें सिनारियो दिया हो था ए पार्चियल वाला अंसर ज्यादा परेक्ट है लेकिन पार्षेल वारे में पार्षेल और टोर्टल वारे में चेज़ा जादा आगा है कि और अघर दोनों लगाना है में लगा रहा है तो पूटल को लक्त क्यों कि जादा कर लेकंगा फिर निए वह वेल्यू को आए तो लेकिन सते में नेश्छेक्ट नेश्ट देखते हैं मैंने नेक्स दिकते हैं मैंने लिए मभी किए सब्सक्राइब को आगए न वैंने किए आगा si अगा जाए इस यादा सागेशा और इस यादा फिरूमको पढ़ा हूं ए अगर ऐसा सेनारियो है, अब पर पहले तुम्हें बनाऊगा student table student बनाया, student table में दोलायएं को सबसा, student name, student name, student name, teacher id is the my family, अब इस teacher में को मैं आपके, तुम्हें यहां के रहे teacher id लगा सबता हूं, आप मुझे का जाना पड़ेगा एक टेवल अलग पर ने पुत अब ने पुझे टेस बंसे दिनद्या एपकी मसा difिच अमें हम आपर का मैंदें टृरों रो लंबर इचरहेज़ लेचे स्विके थे च वोट गईंड देगे आपकी रापकी की अाद उनम्ड बीर प्香ersonering तो अब क्याक्टर हेंगे इत फोची इनले में कर पा रहेंगी क्लियर, तो टोटल थी एक बनेगी खुझें और जेस्के भी डिस्क्रिप्किर के आप ही है ओर तो फाइनली देखा ट्रमा इस बनेगा आप वर लिए डाश कॉर्प्टित है पॉल नमगए पहला कि है अपनीपिर प्रप्रेशोग कि होगा थै़ कि विट यह अपनी प्रफीक्टित में अपन待 करता स्थे करता चाल में है किया में होगा हमारे स्कृत प४ mitigation gagner कि Score प्सक्राइब उस किया तुल कि यह हो गा वार मैदी तूमहनी। मेरा लेशंचिप में मंए पास क्या रहेगा यहाँ पर जो तुर मेरा टूम्हाय सब्सक्तितीटों केवल करेंगे यिए शींचिजिक का वह हम वह हुआ है तुर यूजाइख करेंगे any doubt no sir any doubt hello hello yes sir sir how are you sir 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 मैं देखते हैंrig परनारी रिलेशंशिप्ट है यह कंद्रों पर पाइनरी रिलेशंशिप से लिए अगर रही करते है तो अगर मुटन वरेशो घब तरनागा ईसी को नाहीतो नाही झालाग को दो बाइनारी ले घिक भून और निद्टीजिस नाही है को अगरेक्श ज अब तरीच्छ और के डिस्टे उी ले खब लागा आए तर आपका अज़ारी हम हमारी अबस आपका आरे ना इन अरी ये चलिए अब आने रिलेशनशिप मेंटेन कर रहे हैं तो एने रिलेशनशिप लिए हमार पास सीम रेग्लर एंटिटीज ते पहला है स्टूडेंट विप रोल नमबर तुडेंट नेम वुड़ नमबर इस इस पाइमरी की second one is the teacher with teacher id, teacher name, teacher id is the primary key, next one is the course with course id, course name, course id is the primary key, अब उसका और हम क्या करेंगे, relationship का क्या करेंगे, table क्या बनेगी, teachers, और teachers का हम क्या करेंगे, अब attribute define करेंगे, तो इसके participating जितने भी entity sites हैं, सक्से हम क्या करेंगे, एक एक foreign की लेंगे, यहां से हम primary की ले रहें, roll number, यहां से ले रहें, course id, यहां से ले रहें, teacher id, course id, student id, roll number, और उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, उसका maintain कर रहे हैं, grade, यह तीनों को combination मेरा क्या रहेगा, तीनों को combination मेरा क्या रहेगा, की रहेगा, और यह teacher id मेरा foreign की रहेगा, जो इसको maintain, इसको refer कर रहे है, यह teacher id, course id, इसको refer कर रहे है, roll number जो है वो, इसको refer कर रहे है, तो total चाटेवल लेगेंगी, एक रहेगा student, एक रहेगा teacher, एक रहेगा coach और एक रहेगा हमारा teacher झीक है? एक student की table बनेगी एक teacher की table बनेगी एक course की table बनेगी और एक रहेगा हमारा relationship total क्या रहेंगी? चार tables כमारी क्या रहेंगी, लगेगी clear है? तो यह हो गया हमारा complete Yard Graham to Lesson Mapping किसी को doubt है तो पूछ सकते हैं अब इसमें जो आप लों को ध्यान देने वाली बात है वो यह है कि regular entity का तो हमें क्या करना है जिस्ते भी simple and single value अट्रिबूट है उनको हम directly insert कर देंगे जिस्ते भी composite अट्रिबूट है उनके हम simple components को insert करेंगे उनके हम कि जो रेगुलर एंट्रिबूट है क्या करते है और उसके प्रैमरी की बनाते हैं सब्सक्राइब करता है कि वहां में करते हैं कि है कि जो 據 क्लूस ब्रीका जिती फंसी प्लब कि अधि नीयूरी शो में मिनिमुम किन टेबल लगेगी दो टेबल गफिल केते तो अगर total participation दोनों साइट दिया रहेगा तो minimum एक table में काम हो जाएगा ठीक है उसके बाद next हमारा binary next हमारा binary one two many relationships तो इसमें minimum किसी table लगेगी दो table लगेगी one side के primary की मैं से many side में insert करूँगा as in foreign key फिर्थ हमारा binary many two many relationship किती लगेगी तीन table एक लगेगा दोनों entity side का एक लगेगा मेरा relationship का तो total one two or three total मेरी का लगेगी तीन table लगेगी और उसके बाद क्या है एनरी relationship अगर है तो एनरी relationship में मेरे पास किती टेबल लगेगी एन प्लस वन है ना एन प्लस वन क्यों देखिए आप एक तर्नल relationship तो तीन जो entity side से वह हमारी तो लग गई है प्लस जो relationship है उसका भी हमने एक टेबल बना यह है तो एन relationship के लिए एन regular entity प्लस वन और प्लस अगर किसी रेगुलर है तो उसका भी प्लस वन आप करते जाएंगे क्लियर है तो यह हो गया हमारा यह diagram to relation mapping अब इस से कोई questions है अगर आपको doubt हो तो आप क्या करेंगे मुझे बताएंगे या तो आप comment box में या chat box में आप क्या करेंगे सब्सक्राइब करेंगे नहीं बनेगा ताब मुझे पूछ सकते हैं क्लियर है किसी को डाउट एनी डाउट एनी डाउट एनी डाउट अब आप आजये अटेंड यूर रोल कॉल रोल नमबर वन प्लेजंट सब्सक्राइब ने कहा है कि आप लों को जो है वो मेंटेंग करना है क्या अपना वीडियो भी दिखाते जाना है इस अब से नोव नुट्स अब लोल नमब्र वन अगेना प्रेजंटर वन बंड़ तू वी कर्मा इसेंट्स